इस वीडियो में आप जानेंगे पांच ऐसे बेस्ट फोन्स के बारे में जिनकी प्राइज 10,000 रुपए के अंदर रहेगी जी हाँ दोस्तों 10,000 रुपए के अलग-अलग प्राइज में 5 बेस्ट स्मार्ट फोन्स लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि अलग-अलग शॉपिंग प्लेटफार्म पर इनके प्राइज में थोड़ा बहुत डिफरेंस भी हो सकता है तो आप लोग बने रहेए मेरे साथ लेट्स गेट स्टार्ट फाइब बेस्ट स्मार्ट फोन्स में नमबर पांच पर है रियल्मी की तरफ से रियल्मी नार्जो 30A जिसकी प्राइज रिंज 8,999 रुपए है जिसमें लेजर ब्लेक सिंगल कलर आप्सन है तो बात करते हैं इसके फीचर्स और परफार्मेंस के बारे में इसमें आपको IPS LCD का डिस्पले मिलेगा जिसकी साइज 6.5 इंच यानि 16.51 सेंटीमीटर का होगा जो की HD प्लस क्वाल्टी के साथ रहेगा इसमें आपको डुएल कैमरा सेटप के साथ रियर कैमरा मिलेगा जिसमें में कैमरा 13 मेगा पिकसल का रहेगा और 8 मेगा पिकसल का फ्रन कैमरा मिलेगा इसमें आपको मीडिया टेक हैलियो जी 85 का प्रोसेर मिलेगा 3GV का RAM और 32GV के internal storage के साथ साथ external storage के लिए अलग से slot भी मिलेगा इसमें आपको 6000 mAh की बैटरी मिलती है और 18W का fast charging जो की USB type C port के साथ रहेगा इसमें आपको dual sim setup जो की nano slot के साथ मिलेगा और हाँ back side में fingerprint का sensor भी मिलेगा यह phone अपने 6000 mAh की बैटरी और fast charging के लिए लोगों का ध्यान आकरसित करती है एक smartphone खरिदने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसके लिए आप देख सकते हैं हमारा smartphone buying guide chapter 1 जिसका link आपको i button पर और description में मिल जाएगा नमबर चार पर है micro max की तरफ से micro max in 2B जिसकी price range 9,499 रुपए है जिसमें black, blue और green three color option है तो चलते हैं इसके features और performance की तरफ इसमें आपको IPS LCD का display मिलेगा जिसकी size 6.52 inch यानि 16.56 cm का होगा जो की HD plus quality के साथ रहेगा और इसमें आपको dual camera setup के साथ rear camera मिलेगा जिसमें main camera 13 megapixel का रहेगा और 5 megapixel का front camera मिलेगा इसमें आपको Unisirp T610 का processor मिलेगा 6GB का RAM और 64GB के internal storage के साथ-साथ external storage के लिए अलग से slot मिलेगा 5000 mAh की battery मिलती है जो की USB Type-C port के साथ रहेगा और इसमें dual sim setup जो की nano slot के साथ मिलेगा और back side में fingerprint sensor भी मिलेगा या phone अपने 6GB के RAM के कारण logo का ध्यान आकरसित करती है नमबर तीन पर है Motorola की तरफ से Moto E40 जिसकी price range 9999 रुपय है जिसमें carbon gray, pink clay, two color options है तो देखते हैं इसके features और performance के बारे में इसमें आपको IPS LCD का display मिलेगा जिसकी size 6.5 inch यानि 16.5 cm का होगा जो की HD plus quality के साथ रहेगा इसमें आपको triple camera setup के साथ rear camera मिलेगा जिसमें main camera 48 megapixel करहेगा और 8 megapixel का front camera मिलेगा इसमें आपको Unisoc T700 का processor मिलेगा 4GB का RAM और 64GB का internal storage के साथ साथ external storage के लिए अलग से slot मिलेगा इसमें आपको 5000 mAh की battery मिलती है जो की USB type-C port के साथ रहेगा और dual sim setup जो की nano slot के साथ मिलेगा और back side में fingerprint sensor भी मिलेगा यह phone अपने triple camera setup के कारण logo का ध्यान आकरसित करती है नमबर दो पर है Infinix की तरफ से Infinix Hot 10S जिसकी price range 9999 रुपए है जिसमें black, heart of ocean और morondi green 3 color option है तो जानते हैं इसके features और performance के बारे में इसमें आपको IPS LCD का display मिलेगा जिसकी size 6.82 inch यानि 17.32 cm का होगा जो की HD plus quality के साथ रहेगा इसमें आपको dual camera setup के साथ rear camera मिलेगा जिसमें main camera 48 megapixel का रहेगा और 8 megapixel का front camera मिलेगा इसमें आपको MediaTek Helio G85 का processor मिलेगा 4GB का RAM और 64GB के internal storage के साथ साथ external storage के लिए अलग से slot भी मिलेगा इसमें आपको 6000 mAh की battery मिलती है dual sim setup जो की nano slot के साथ मिलेगा और back side में fingerprint sensor भी मिलेगा या phone अपने 6000 mAh की battery और overall camera के कारण लोगों का ध्यान आकरसित करती है नमबर एक पर है micro max की तरफ से micro max in note 1 जिसकी price range 9,499 रुपए है जिसमें green और white two color options है तो ध्यान देते हैं इसके features और performance की तरफ इसमें आपको IPS LCD का display मिलेगा जिसकी size 6.67 inch यानि 16.94 cm का होगा जो की full HD quality के साथ रहेगा इसमें आपको quad camera setup के साथ rear camera मिलेगा जिसमें main camera 48MP का रहेगा और 16MP का front camera मिलेगा और इसमें Mediatek Helio G85 का processor मिलेगा 4GB का RAM और 64GB internal storage के साथ-साथ external storage के लिए अलग से slot भी मिलेगा और इसमें 5000 mAh की battery मिलती है और 18W का fast charging जो की USB Type-C port के साथ रहेगा इसमें आपको dual scene setup जो की nano slot के साथ और back side में fingerprint sensor भी मिलेगा यह phone अपने overall features और performance के कारण लोगों का ध्यान आकरसित करती है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें, comment करें, share करें और हाँ subscribe करना तो बिलकुल मत भूलिएगा तो मिलते हैं next video में